नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 अक्टूबर से 10 अक्टूबर मकर राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, अब दुश्मनों का खात्मा होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, अब आप सभी को बता दें कि आपके जीवन काल में आने वाले चार से पाँच दिनों के अंदर बहुत ही बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, आने वाले पाँच दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में भगवान शनिदेव के आसीम कृपा दृष्टि बनने वाली है, जिनके कारण दोस्तों यह समय सारे अंधियारा खत्म होने वाले हैं। अब आपके जीवन में भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से रोशनी का दीपक जलेगा, जिनसे दोस्तों आप सभी का जीवन पूरी तरह से उज्जवल होने वाले हैं, आपके जीवन पूरी तरह से बदलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ऐसे मौके को आप बिल्कुल ही हाथ से जाने न दें, क्योंकि दोस्तों ऐसे मौके बहुत ही कम लोगों को मिलते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि आप बहुत ही अच्छे नसीब वाले हैं, तभी भगवान शनिदेव आपके जीवन पर कृपा कर रही है। जी हाँ दोस्तों, पिछले समय में आपने जितने भी अच्छे कर्म किए हैं, जितने भी अच्छे मेहनत किए हैं अपने जीवन काल में दोस्तों, उनका ही फल यह समय भगवान शनिदेव आने वाले पाँच दिनों के अंदर आपको देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आने वाले पाँच दिनों में आप अपने जीवन काल में बहुत सारे लाभ के मौके खोलेंगे, बहुत सारे ऐसे स्थिति आपको देखने को मिलेंगे जिनसे आप देखेंगे कि बैठे बिठाए आपको लाभ मिलने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, ये सब चमत्कार सिर्फ भगवान शनिदेव का ही है, आशीर्वाद आप सभी के जीवन काल में होने वाले हैं। तो दोस्तों, इसमें जो भगवान शनिदेव आपको देने वाले हैं दोस्तों, ऐसे महत्वपूर्ण समयों को आप बिल्कुल ही मिस ना करें और दोस्तों ऐसे महत्वपूर्ण विषयों को सही तरीके से उपयोग करें। हर कार्य में आप विशेष सावधानी रखकर ही आप कार्य करें। इससे दोस्तों भगवान शनिदेव का जो कृपा है, जो दृष्टि है, आप सभी के जीवन काल में बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगी और यूं ही कृपा आप सभी के जीवन काल में बरसती रहेंगे। तो दोस्तों इन सभी के लिए आपको इन पाँच दिनों के अंदर कुछ विशेष बातों को ध्यान रखना होगा। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि भगवान शनिदेव का कृपा आप सभी के जीवन काल पर है तो दोस्तों आप बैठे बैठे हर कार्य को प्राप्त कर लेंगे। नहीं दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि पिछले समय में आपके कार्य को बिगाड़ने वाले कुछ लोग थे और दोस्तों यह समय भी आपके कार्य को ध्वस्त करने वाले कुछ लोग हैं। तो दोस्तों इसी में भलाई है कि अपने हाथों में ही सावधानियां रखें, उन लोगों से आप बच कर रहें। तो दोस्तों इसमें कौन सी विशेष सावधानियां हैं, इन सभी के बारे में विस्तार से बात करेंगे। साथ ही दोस्तों बात करेंगे कि साथ ही दोस्तों बात करेंगे कि भगवान शनिदेव के असीम आशीर्वाद जो ग्रहों की बदलती चाल है, आने वाले पाँच दिनों के अंदर आपको कौन से लाभ देने वाले हैं, किन किन क्षेत्रों में आपको उपलब्धि मिलेंगे, आपके घर के माहौल में, पारिवारिक जीवन में, स्वास्थ्य और बिजनेस व्यापार में, प्रत्येक क्षेत्र में क्या क्या सुधार होंगे, इन सभी जानकारी बहुत ही गहरी तरीके से ग्रह गोचर पर आधारित है।
और दोस्तों आप सभी के लिए जानना बहुत ही जरूरी है, इसलिए दोस्तों इसे अंत तक जरूर देखें। उससे पहले दोस्तों जो भगवान शनिदेव के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, दोस्तों एक लाइक अभी जरूर प्रदान करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से श्रद्धा भाव से जय शनिदेव जरूर लिखें, जिससे कि शनिदेव का आशीर्वाद आशीर्वाद आप सभी के जीवन काल पर सदा रहेंगे। और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट कर लें। तो आइए दोस्तों बात करते हैं, शुरुआत करते हैं कृष्ण जी के एक अच्छे ज्ञान से, एक अच्छे विचार से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत करेगी। कि दोस्तों एक भक्त थे, उन्होंने 20 साल तक लगातार भगवत गीता जी का पाठ किया। अंत में भगवान ने उनकी परीक्षा लेते हुए कहा, अरे भक्त, तू सोचता है कि मैं तेरे गीता से खुश हो गया हूँ, ये तेरा वहम है, मैं तेरे पाठ से बिल्कुल भी प्रसन्न नहीं हुआ। जैसे ही भक्त ने सुना तो वो नाचने लगा और झूमने लगा। भगवान ने कहा कि अरे मैंने कहा कि मैंने तो तेरे पाठ से खुश नहीं हुआ हूँ और तू नाच रहा है। वो भक्त बोला कि भगवान आप खुश हो या ना हो ये बात मुझे नहीं पता, लेकिन मैं तो इसलिए खुश हूँ कि आपने मेरा पाठ को कम से कम सुना तो इसलिए मैं नाच रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं तो वीडियो को अभी लाइक जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि भगवान शनिदेव के आशीर्वाद से पाँच दिनों के अंदर में आपके जीवन काल में आपके आने वाले प्रत्येक क्षेत्र में क्या-क्या सुधार होंगे, क्या-क्या चमत्कार करने वाले हैं। तो चलिए विस्तार से बात करते हैं। दोस्तों आप अपना लक्ष्य हासिल करने के लिए भरपूर मेहनत करें, आपको उचित परिणाम मिलने वाले हैं। अपने कर्म पर विश्वास रखना और आशावादी रहना आपकी तरक्की में और अधिक सहायक रहेगा। अनुभवी लोगों के मार्गदर्शन में मनचाहा काम पूरा होगा। सिर्फ दिल की बजाय दिमाग से फैसले लें। युवाओं को किसी प्रोजेक्ट में सफलता मिलने पर खुशी मिलेगी। दिनचर्या को व्यवस्थित रखने से बेहतर नतीजे मिलेंगे। पिछले गलतियों के सबक लेकर वर्तमान को बेहतर बनाने का प्रयास होगा तथा आप उचित आत्मविश्वास के साथ साथ एक नई शुरुआत करेंगे। खुद को भावनात्मक रूप से भी मजबूत महसूस करेंगे। घर की गतिविधियों और देखभाल में दिन का काफी समय व्यतीत हो जाएगा और फोन कॉल और ईमेल द्वारा कोई शुभ समाचार मिल सकता है, जिससे कि दोस्तों आपका पूरा परिवार खुशी से नाचने लगेंगे। या दोस्तों खुशखबरी सिर्फ शनिदेव का आशीर्वाद होगा, जिसकी वजह से आप बहुत ही सकारात्मक और ऊर्जावान महसूस करेंगे। दोस्तों आपका गृह स्थिति बहुत ही सकारात्मक बनी हुई है। आप अपनी क्षमता और योग्यता से किसी मुश्किल कार्य को पूरा करने में समक्ष भी रहेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों आपको कुछ इन दिनों में सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। धैर्य और संयम से व्यवहार करें। लापरवाही और जल्दबाजी से काम बिगड़ भी सकते हैं। संबंधों को मधुर बनाकर रखने में आपका विशेष सहयोग जरूरी है। तनाव जैसी स्थितियों से दूर रहें और पारिवारिक के साथ भी समय व्यतीत करें। कार्य प्रणाली में व्यावसायिक कार्य प्रणाली में कुछ सुधार करने की जरूरत है। रुका हुआ पैसा आपस मिलने से काम आसान हो जाएगा। इनके साथ साथ ही बच्चों की किसी बेहतरीन उपलब्धि से घर में उल्लास बना वातावरण रहेगा।
गैर जरूरी खर्चे ज्यादा रहेंगे। हालांकि आप समझदारी और सूझबूझ से समस्या का हल भी निकाल लेंगे। कोई काम में भी गुस्से और आवेश की बजाय शांतिपूर्ण तरीके से काम करें, आपको सफलता मिलेंगे। बिजनेस में भी आप अपनी काबिलियत की वजह से अपने कामों को गति देने में कामयाब रहेंगे। पारिवारिक गतिविधियों में अपना योगदान देने के शांतिपूर्ण माहौल रहेगा। दोस्तों, बिजनेस संबंधी नया काम शुरू करने के लिए प्लानिंग कर रहे हैं तो दिन बहुत ही अच्छा है। साथ ही अपनी व्यावसायिक पार्टियों को भी हेल्प लें। नौकरी में अधिकारियों के साथ संबंध मधुर बने रहेंगे। व्यावसायिक गतिविधियां में अपनी उपस्थिति और मेहनत दोनों को ही बढ़ाना होगा, क्योंकि कुछ चुनौतियां आ सकती है। शेयर और तेजी मंदी से तात्कुल रखने वाले लोग सावधान रहें। ऑफिस में गतिविधियां सुचारू रूप से चलती रहेगी। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो पति पत्नी सदस्यों के बीच उचित तालमेल सामंजस्य रहेगा। विवाह को दोस्ती प्रेम संबंधों में बदल सकती है। यह समय घर परिवार के साथ व्यतीत करने से खुशी और सुकून मिलेगा। इससे आपसी संबंधों में मधुरता आएगी। वहीं दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात कर लें तो मौसम की वजह से खांसी, जुकाम और बदन दर्द की समस्या रहेगी। स्वस्थ रहने के लिए प्राकृतिक नियमों का अपनाना बहुत ही जरूरी रहेगा। अत्यधिक व्यस्तता की वजह से थकान और सिर दर्द जैसी शिकायतें रह सकती है। आराम के लिए भी समय बहुत ही जरूरी रहेगा। मैं दोस्तों अब बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, न्याय के देवता शनि जितनी जल्दी नाराज होते हैं उतनी ही जल्दी वह प्रसन्न भी हो जाते हैं। हालांकि शनिदेव हमेशा कर्मों के आधार पर ही शुभ अशुभ फल देते हैं। अगर आपके भी कुंडली में शनि दोष है तो दोस्तों, और आपको जीवन में तमाम तरह की दिक्कतें सामना करना पड़ रहा है तो दोस्तों यह उपाय अवश्य ही करें। शनिवार के दिन एक नींबू को लेकर उसे दुकान या फिर ऑफिस या फिर घर की चारों ओर तरफ दीवारों पर स्पर्श करें। इसके बाद नींबू के चार टुकड़े कर लें और चौराहे पर जाकर चारों दिशाओं में नींबू का एक एक टुकड़ा फेंक दें। इससे दोस्तों यह टोटका अवश्य चमत्कार करेंगे। वहीं दोस्तों आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों आपका भाग्यशाली रंग गुलाबी है और भाग्यशाली अंक एक है। दोस्तों भगवान शनिदेव का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।